प्रिय विद्यार्थियों, इस लेक्चर में हम मानव भूगोल की कुछ परिभाषाओं एवं विषय क्षेत्र पर चर्चा करेंगे। 18वीं शताब्दी में इमैनुअल कांट ने एम्पेरिकल नॉलेज या प्रत्यक्षानुभव परक ज्ञान की मीमांसा करते हुए भूगोल की प्रकृति एवं क्षेत्र को परिभाषित किया है। कांट के विभाजन में प्रत्यक्ष अनुभव के विभिन्न तत्वों को प्रथम भाग में श्रेणीबद्ध किया गया है, जबकि इन तत्वों के देश काल में स्वरूप को दूसरे भाग में रखा गया है। इस प्रकार भूगोल समस्त प्रत्यक्षानुभव के तत्वों के दार्शनिक स्वरूप या स्पाशल फॉर्म्स का अध्ययन करता है। 19वीं शताब्दी में रिक्तोफेन ने बताया कि geography is a science of Erdoberfläche और a surface and of things and phenomena causally interconnected with it, अर्थात पृथ्वी तल की समस्त वस्तुएं एवं तत्व भूगोल की विषय वस्तु हैं। पृथ्वी तल की इन वस्तुओं एवं तत्वों को दो भागों में बांटा जा सकता है। प्रथम वे जो कि प्राकृतिक हैं, उनका अध्ययन भौतिक भूगोल में किया जाता है, तथा पृथ्वी तल पर स्थित वे समस्त वस्तु एवं तत्व जो कि मानव निर्मित हैं, वे सभी मानव भूगोल की विषय वस्तु हैं। जैसे कि डिकिन व पिट्स ने अपनी मानव भूगोल की परिभाषा में लिखा है कि human geography is looked upon as the study of man and his work, अर्थात पृथ्वी तल पर स्वयं मानव समुदाय एवं जो भी कुछ मानव के कार्य का परिणाम है वह सभी मानव भूगोल की विषय वस्तु है। 1911 में ऑस्ट्रेलियन जर्नल के अनुसार geography of exploring, analysing and explaining characteristics of places that make up our world, अर्थात भूगोल स्थानों की विशेषताओं के अन्वेषण, विश्लेषण एवं व्याख्या हेतु एक संरचनात्मक पद्धति है। And as we know, these places are filled with innumerable things, और इस प्रकार इन सभी वस्तुओं का अध्ययन मानव भूगोल की विषय वस्तु बन जाता है। वास्तव में मानव भूगोल एक अम्ब्रेला टर्म है। मानव भूगोल भूगोल की दो वृहद शाखाओं में से एक है और स्वयं मानव भूगोल के अंतर्गत अनेकों शाखाएं सम्मिलित की जाती हैं, जैसे कि आर्थिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल, अधिवास भूगोल, सैन्य भूगोल आदि। उपरोक्त विश्लेषण से भूगोल के विस्तार एवं मानव भूगोल के वृहद विषय क्षेत्र के बारे में भली भांति समझा जा सकता है। संक्षिप्त रूप में मानव भूगोल की विषय वस्तु को निम्नलिखित बिंदुओं द्वारा बताया गया है।
पहला है ह्यूमन पॉपुलेशन या मानव जनसंख्या। इसके अंतर्गत मानव जनसंख्या के रेशियल एवं डेमोग्राफिक अध्ययन को सम्मिलित करते हैं। डेमोग्राफिक पार्ट में संपूर्ण विश्व में मानव जनसंख्या के वितरण, प्रमुख जन जमाव के क्षेत्र, जनसंख्या संरचना, जनसंख्या परिवर्तन, जनसंख्या संक्रमण, जनसंख्या का प्रवास या माइग्रेशन आदि के अध्ययन को सम्मिलित किया जाता है। इसी प्रकार रेशियल पार्ट में विश्व के विभिन्न भागों में मानव प्रजातियों की पहचान, शरीर रचना का निर्धारण, प्रजातियों के स्थानांतरण एवं प्रसार तथा विश्व वितरण प्रारूप का अध्ययन मानव भूगोल की विषय वस्तु है। आज 2020 में विश्व की जनसंख्या 7.8 बिलियन है। भूगोल पृथ्वी तल का अध्ययन मानव के निवास या होम ऑफ़ मैन के रूप में करता है, परंतु यहाँ ह्यूमन इंडिविजुअल के स्थान पर ह्यूमन कम्युनिटी या मानव समुदायों का अध्ययन महत्वपूर्ण है। जैसा कि जीन ब्रून्स ने लिखा है कि भौतिक शक्तियों के समूह में जिनकी अबाधित अंतरक्रिया हम देख चुके हैं, यह नवीन शक्ति मानव क्रियाशीलता हमें जोड़नी है, जो न केवल एक भौतिक वस्तु है, अपितु स्वयं को भौतिक प्रभावों में प्रदर्शित करती है। इस प्रकार मानव जनसंख्या न केवल प्लेसेस का कंपोनेंट या तत्व है, अपितु ये एक प्रभावकारी शक्ति है जो पृथ्वी तल पर परिवर्तन लाती है। दूसरा बिंदु है physical settings and natural resources, अर्थात भौतिक पर्यावरण एवं प्राकृतिक संसाधन। विभिन्न स्थानों पर भौतिक दशाओं जैसे भूआकृतिक स्वरूप, ढाल, अपवाह, शैल संरचना, मृदा, प्राकृतिक वनस्पति, तापमान एवं वर्षा जैसे जलवायु कारक, जल की उपलब्धता, खनिज एवं ऊर्जा के साधन आदि का योग मानव के कार्य का आधार है। वातावरण निश्चयवादियों के अनुसार ये प्राकृतिक दशाएँ मानव के कार्य की सीमाएँ या लिमिट्स तय करती हैं और ये आर्बिट्रेरी या बाध्यकारी हैं। यद्यपि संभववादी इस मत से अधिक सहमत नहीं है, परंतु जैसा कि नवनिश्चयवाद या नियो डिटर्मिनिज्म कहता है कि ये प्राकृतिक दशाएँ किसी न किसी रूप में मानव के कार्य को प्रभावित करती हैं। विश्व के विभिन्न भागों में जहाँ सकारात्मक पर्यावरण दशाएँ एवं प्रचुर प्राकृतिक संसाधन उपलब्ध हैं, वहाँ मानव समुदायों ने अपनी सांस्कृतिक तकनीकी कौशल से बड़ी संरचनाओं एवं अर्थव्यवस्थाओं का निर्माण किया है, जबकि विपरीत दशा वाले क्षेत्र आज भी क्षेत्रीय जनसंख्या एवं शून्य जनसंख्या के क्षेत्र हैं। वर्तमान परिदृश्य में विपरीत दशाओं में भी मानवीय निर्णयों के क्रियान्वयन एवं मानव की प्रभाविता आर्थिक लागतों की वहनीयता या आर्थिक समझी जा सकती है। इस रूप में मानव भूगोल स्थानों की अवस्थिति, जलवायु दशाओं, जल एवं ऊर्जा की उपलब्धता, कृषि, उद्योग आदि हेतु संसाधनों की व्यवस्था आदि का अध्ययन करता है। तीसरा बिंदु human interaction, human impact and cultural landscape, अर्थात मानव अंतर्क्रिया, मानव प्रभाव एवं सांस्कृतिक दृश्य भूमि। मानव भूगोल में एक लंबे समय तक मानव पर्यावरण संबंधों को निश्चयवादी मीमांसा का प्रयोग कॉज इफेक्ट सीक्वेंस को समझाने के लिए किया जाता रहा है। विश्व के विभिन्न भागों में मानव समुदायों ने अपने पर्यावरण के साथ सामंजस्य स्थापित करते हुए अपनी सामाजिक आर्थिक प्रणालियों का निर्माण किया है। लीपले ने प्लेस वर्क फोक मॉडल द्वारा इसे बेहतर तरीके से समझाया है। बीसवीं शताब्दी में मानव की सांस्कृतिक क्षमताओं में निरंतर वृद्धि एवं कालांतर में संभववाद ने इस मानव पर्यावरण अंतरक्रिया में मानव की अपर हैंड और पोजीशन तथा ह्यूमन इम्पैक्ट या मानव की प्रभाविता को रेखांकित किया है। वास्तव में जैसा कि कार्ल सौर बताते हैं कि विभिन्न मानव समुदायों ने अपने सांस्कृतिक इतिहास के साथ साथ आद्य भौतिक दृश्य भूमियों को बड़े पैमाने पर परिवर्तित एवं परिमार्जित करते हुए सांस्कृतिक दृश्य भूमियों का निर्माण किया है। इस प्रकार मानव भूगोल विभिन्न स्थानों या भूदृश्यों को मानव के कार्य एवं मानव के सांस्कृतिक इतिहास के परिणाम के रूप में देखता है तथा विश्व के विभिन्न स्थानों में प्राकृतिक संसाधनों के दोहन, खनन, कृषिगत उत्पादनों, औद्योगिक क्रियाओं एवं तत्संबंधी संरचनाओं आदि का अध्ययन करता है। अर्थव्यवस्था की इन संरचनाओं के माध्यम से भूदृश्यों में उन मानव समुदायों की विरासत, सोच एवं पद्धतियां स्पष्ट दिखाई देती हैं। मानव भूगोल न केवल इन भूदृश्यों के वर्तमान स्वरूप का विश्लेषण करता है, अपितु ऐतिहासिक विकास की भी व्याख्या करता है, जिससे मानव भूगोल में टाइम एलिमेंट या कालिक पक्ष का भी समावेश हो जाता है। इस टाइम कंपोनेंट के आधार पर मानव भूगोल कृषि प्रारूपों, अधिवासों, उद्योगों, परिवहन संरचनाओं आदि का ऐतिहासिक विश्लेषण करता है।
चौथा बिंदु socio cultural attributes of communities अर्थात समुदायों की सामाजिक सांस्कृतिक विशेषताएँ। इसके अंतर्गत मानव भूगोल विभिन्न स्थानों में रहने वाले मानव समुदायों की सामाजिक सांस्कृतिक विशेषताओं जैसे वेशभूषा खान पान भाषा रीति रिवाज धर्म एवं दृष्टिकोण तथा सांस्कृतिक समूहीकरण एवं जातीय विभाजन का अध्ययन करता है। बेसिकली यह एथनोग्राफिकल स्टडीज़ हैं जो प्राचीन विवरणात्मक भूगोल में बड़े पैमाने पर लिखी जाती रही हैं। वर्तमान मानव भूगोल विश्व के दूरस्थ भागों में रहने वाले आदिम जनजातियों का उनके प्राकृतिक पर्यावास एवं समायोजन के संबंध में अध्ययन करता है। साथ ही विभिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न सांस्कृतिक समूहों द्वारा प्रदर्शित प्रतिक्रियात्मक विभेद, निर्णयों के स्वरूप तथा घटनाओं के कॉज इफ़ेक्ट विश्लेषण आदि भी मानव भूगोल की विषय वस्तु हैं। सामाजिक भूगोल एवं सांस्कृतिक भूगोल मानव समुदायों की उपर्युक्त विशेषताओं के स्थानिक प्रारूपों का विस्तृत विश्लेषण करते हैं। पांचवा बिंदु स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन या स्थानिक संगठन है। आधुनिक मानव भूगोल परंपरागत प्रदेशों की स्थानिक संगठनों के रूप में व्याख्या करता है। यह स्थानिक संगठन कृषि, प्रसंस्करण एवं विनिर्माण से संबंधित होते हैं। रिचर्ड मॉरल के अनुसार सेटलमेंट, नेटवर्क तथा ऑर्गेनाइजेशन ऑफ़ इकोनॉमी स्थानिक संगठन के तीन बेसिक कंपोनेंट हैं। स्थानिक संगठनों में संरचनाओं की जगह प्रक्रियात्मकता को अधिक महत्व देते हुए स्थानों को आर्थिक इकाइयों के रूप में विश्लेषित किया गया है। वास्तव में संरचनाएँ प्रक्रियाओं का प्रतिफल हैं और ये प्रक्रियाएँ अधिकांशतः आर्थिक हैं, जो उत्पादनों एवं वितरण से जुड़ी हैं। आर्थिक संगठन रूपी क्षेत्रीय इकाइयाँ सामाजिक, राजनीतिक प्रभाव उत्पन्न करती हैं, जिन्हें पॉलिटिकल इकोनॉमी अप्रोच द्वारा एक्सप्लेन किया जाता है। इस प्रकार मानव भूगोल स्थानिक संगठनों का संरचनात्मक एवं प्रक्रियात्मक अध्ययन करता है। यह अध्ययन संगठनों के भीतर तथा संगठनों के परस्पर संबंधों अर्थात within the organisation and between the organisations का होता है। इस रूप में मानव भूगोल विश्व के विभिन्न भागों में कृषि प्रणालियों, संसाधनों के दोहन, विनिर्माण, परिवहन, व्यापार आदि का अधिवासों, केंद्रों एवं परस्पर संबद्धता के रूप में अध्ययन करता है।
छठा बिंदु डेवलपमेंट एंड ह्यूमन वेलफेयर अर्थात विकास एवं मानव कल्याण। वर्तमान भूगोल में स्ट्रक्चरलिज्म, फंक्शनलिज्म तथा ह्यूमनिज्म के रूप में तीन प्रमुख मत या वाद का चलन है। यद्यपि पोस्ट मॉडर्न ज्योग्राफी या उत्तर आधुनिक भूगोल में बहुलता एवं व्यक्तिकता को बल देते हुए सामुदायिक सरोकारों के बारे में अधिक बात की जाती है, जिसकी एक धारा नियो मार्क्सिज्म से भी जुड़ी है। वास्तव में समस्त अकादमिक परिचर्चा में मानव कल्याण या ह्यूमन वेलफेयर महत्वपूर्ण बिंदु है। विभिन्न स्थानों पर समुदायों की सामूहिक चेतना, कौशल एवं सामर्थ्य तथा संसाधनों की प्रचुरता या अल्पता, अर्थव्यवस्था जन्य उत्पादन एवं वितरण के स्वरूपों तथा अन्य सामाजिक राजनीतिक प्रक्रियाओं के फलस्वरूप क्षेत्रीय आर्थिक विकास तथा जीवन की दशाओं के विषमतापूर्ण प्रारूप निर्मित हुए हैं। विभिन्न स्थानों पर अधिकांशतः आर्थिक विकास जन्य मानव विकास के प्रतिमान जैसे स्वास्थ्य, स्वच्छता, शिक्षा, पेयजल की उपलब्धता, रोजगार की उपलब्धता, सामाजिक सुरक्षा, राजनीतिक सहभागिता आदि के प्रारूपों का अध्ययन मानव भूगोल में किया जाता है। साथ ही नियोजित प्रादेशिक आर्थिक विकास हेतु मॉडलों के निर्माण एवं क्रियान्वयन तथा विषमतामूलक प्रक्रियाओं का विश्लेषण भी आधुनिक मानव भूगोल की विषय वस्तु है।